नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। क्या आप सभी लोग शिक्षक बनना चाहते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो सही चैनल पर आए हैं। Rocking information रॉकेट के तरह यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, यानी कि सिलेक्शन वाले आपके प्रश्न होते हैं, सिलेक्शन वाली वीडियो होती है, आपके एग्जाम पैटर्न के अनुसार सभी प्रश्न होते हैं। तो दोस्तों welcome करते हैं आपके अपने YouTube channel rocking information exam warriors पर। मैं आपके साथ विजय जायसवाल। बात करेंगे दोस्तों बाल विकास के यानी कि PEDAGOGY के मनोविज्ञान के प्रश्न। एक हज़ार प्रश्नों का संग्रह लेकर आए हैं आपके लिए, एक हज़ार प्रश्नों की सीरीज एमसीक्यू लेकर आए हैं और यहीं से प्रश्न आने हैं। और दोस्तों बता दूं यह पार्ट नंबर नाइन है और इसके प्रत्येक पार्ट में पार्ट पर हम थर्टी क्वेश्चन लेकर आते हैं, तीस प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आते हैं, जो यहाँ पे बेल आइकन पे आपको कार्ड मिलेगा, तो पिछली क्लासेज आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन आइए देखते हैं आज के वीडियो। दोस्तों कल के जो वीडियो का लास्ट क्वेश्चन यह था कि मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्तियों की विशेषता नहीं है कि ये जन्मजात होती हैं, ये प्रत्येक व्यक्ति में पाई जाती हैं, ये व्यवहार को प्रेरित करती हैं, ये जन्मजात वार्जित दोनों होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही हो गया था और आज हम देखने वाले हैं आज इसका क्या सही होने वाला है प्रश्न। ठीक है, और हम आपके लिए एक प्रश्न आपके लिए होमवर्क में भी दिए थे। होमवर्क में क्या दिए थे कि सीखना विकास की प्रक्रिया है, उक्त परिभाषा है। यह किसकी परिभाषा है? वुडवर्थ की है, स्किनर की है, वाटसन की है या थॉर्नडाइक की है। तो सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह परिभाषा किसकी है दोस्तों? तो आपकी किसकी है? वुडवर्थ की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला प्रश्न यहाँ पे देखेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, अधिगम के सिद्धांतों को मनोवैज्ञानिकों ने कितने भागों में बांटा है? दो भागों में, तीन भागों में, चार भागों में, पांच भागों में। अधिगम के सिद्धांतों को जो मनोवैज्ञानिकों हैं, मनोवैज्ञानिक हैं, उन्होंने अधिगम के सिद्धांत को कितने भागों में बांटा है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो भागों में बांटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है और प्रश्न यह पूछा जा रहा है आपसे कि कौन सा सिद्धांत अधिगम के साहचर्य सिद्धांत में शामिल नहीं है? यानी ऐसा कौन सा अधिगम है जो आपके साहचर्य सिद्धांत का जो अधिगम है उसमें शामिल नहीं है? संबंधवाद का सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, प्रबलन का सिद्धांत और क्षेत्रीय का सिद्धांत। तो भैया अधिगम के साहचर्य सिद्धांत में कौन सा सिद्धांत आपका शामिल नहीं है? तो क्षेत्रीय सिद्धांत जो है वह आपका दोस्तों शामिल नहीं है। बाकी संबंधवाद का सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत और प्रबलन का सिद्धांत ये आपके अधिगम में अधिगम के साहचर्य सिद्धांत में शामिल है, लेकिन क्षेत्रीय सिद्धांत आपका शामिल नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है साथियों, गुथरी का समीप संबंधवाद का सिद्धांत अधिगम के किस सिद्धांत में आता है? यानी गुथरी का जो समीप वाप समीप संबंधवाद का सिद्धांत है वह अधिगम के किस सिद्धांत में आता है? ज्ञानात्मक क्षेत्रीय सिद्धांत में आता है, साहचर्य सिद्धांत में आता है, अनुकरण सिद्धांत में आता है या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो गुथरी का समीप संबंधवाद का सिद्धांत अधिगम के साहचर्य सिद्धांत के अंतर्गत आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, अगला प्रश्न है, ज्ञानात्मक क्षेत्रीय सिद्धांत के अंतर्गत शामिल नहीं है। यानी कि जो ज्ञानात्मक क्षेत्र के अंतर्गत, ठीक है, ज्ञानात्मक क्षेत्र सिद्धांत के अंतर्गत कौन सा आपका यहाँ पे ऑप्शन शामिल नहीं है? लेविन का क्षेत्रीय सिद्धांत, टालमेन का साइन सिद्धांत, थॉर्नडाइक का बंध का सिद्धांत और अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। अब आप लोग काफ़ी सारे स्टूडेंट या भाई बहन ये सोच रहे होंगे, शिक्षक बंध, अध्यापक अध्यापिका, कि ये प्रश्न आप कहाँ से पा जाते हैं दोस्तों। ठीक है सर, आप ये कहाँ से प्रश्न ले आते हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है, यही प्रश्न आपके एग्जाम पैटर्न में आने वाले हैं। अगर इन एक हज़ार एमसीक्यू आपने तैयार कर लिया तो बाल विकास, बाल विकास में जो तीन तीस प्रश्न है तो आपका बाल भी बांका इन तीन प्रश्नों को कोई टच भी नहीं कर सकता, यानी कि तीस प्रश्न आपके होने वाले हैं। ठीक है, यहाँ से तीस में तीस लेकर आप आने वाले हैं, बिल्कुल सही बता रहा हूँ दोस्तों। ठीक है, सही अच्छे तरीके से स्टडी करिएगा, पीडीएफ फाइल आपको फ्री में मिलेगी, कोई टेंशन, कोई घबराहट, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, केवल स्टडी करिए और खुश रहिए। क्वेश्चन देखेंगे कि ज्ञानात्मक क्षेत्रीय सिद्धांत के अंतर्गत शामिल नहीं है, क्या शामिल नहीं है? लेविन का क्षेत्रीय सिद्धांत, टालमेन का साइन सिद्धांत, थॉर्नडाइक का बंध का सिद्धांत या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। तो कौन सा शामिल नहीं है? देखिए, जो आपका थॉर्नडाइक का बंध सिद्धांत है वह ज्ञानात्मक क्षेत्रीय सिद्धांत के अंतर्गत शामिल आपका नहीं है, लेकिन लेविन का क्षेत्रीय सिद्धांत और टालमेन का साइन और अंतर्दृष्टि का सिद्धांत ये आपके ज्ञान, ज्ञानात्मक क्षेत्रीय सिद्धांत में शामिल है, लेकिन थॉर्नडाइक बंध का सिद्धांत आपका शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उत्तेजना व अनुक्रिया के मध्य स्थायी बंधन बनाने में सहायक है। जो उत्तेजना व अनुक्रिया इन दोनों के मध्य जो है स्थायी बंधन बनाने वाले में सहायक क्या है? यानी इन दोनों का जब बंधन बनता है तो कौन सहायता करता है? अभिप्रेरणा सहायता करती है, पुनर्बलन करता है, अभिरुचि करती है या अभिवृत्ति करता है? कौन करता करती है भाई? उत्तेजना व अनुक्रिया के मध्य स्थायी संबंध बनाने में कौन सहायक होता है? तो वह आपका पुनर्बलन सहायक होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखेंगे कि एस आर सूत्र का संबंध है। देखिए, मैंने आपके जो बाल विकास मनोविज्ञान के पार्टिकुलर आपका वीडियो बनाया था, S R theory, S R सूत्र का संबंध, थॉर्नडाइक का हो गया, पावलोव का हो गया, जीन पियाजे का हो गया, तो जाइए वीडियो देखिए, उनको डिटेल से दे दिया गया है, वहाँ पे पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो एस आर सूत्र का संबंध किससे भैया? अनुकरण सिद्धांत से है, ज्ञानात्मक क्षेत्रीय सिद्धांत से है, साहचर्य सिद्धांत से या ए व बी दोनों से है। तो एस आर सूत्र का जो संबंध है वह आपकी साहचर्य सिद्धांत से है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने वाले हैं। अगला प्रश्न दिया गया है कि संयोजनवाद के सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। जो आपका संयोजनवाद का सिद्धांत है उसके प्रवर्तक कौन हैं? स्किनर हैं, वुडवर्थ हैं, वाटसन हैं या थॉर्नडाइक हैं? तो संयोजनवाद के सिद्धांत के प्रवर्तक आपके हैं थॉर्नडाइक हैं, ठीक है। कौन है भैया? आ जाए जामे कि संयोजनवाद के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है, तो थॉर्नडाइक हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला प्रश्न है थॉर्नडाइक के अनुसार सीखना है। अब थॉर्नडाइक के अनुसार सीखना क्या भैया, जब हम थॉर्नडाइक का पूरा डिटेल पढ़ेंगे तो ऑलरेडी हमसे बन जाएगा, इसलिए हम आपको, ठीक है, जो भी ज़्यादातर मनोवैज्ञानिक के प्रश्न पूछते हैं वो आपको ऑलरेडी वीडियो मिल जाएगा लास्ट, ठीक है, एंड स्क्रीन पर दे देंगे तो आप देख भी सकते हैं, ठीक है। तो थॉर्नडाइक के अनुसार सीखना है संबंध स्थापित करना, अनुकरण करना, अंतर्दृष्टि का परिणाम या संबंध अनुक्रिया। तो संबंध स्थापित करना कहलाता है थॉर्नडाइक के अनुसार सीखना ही, यानी कि संबंध स्थापित करना। अगला प्रश्न यहाँ पे देखने वाले हैं, प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि सीखना स्नायुमंडल या तंत्रिका तंत्र में परिस्थितियों और अनुक्रियाओं के मध्य संयोग संबंधों का बनना और सशक्त होने की बात है, उक्त कथन किसका? यानी यह एक कथन दिया गया स्टेटमेंट है कि जो सीखना स्नायुमंडल या तंत्रिका तंत्र में परिस्थितियों और अनुक्रियाओं के मध्य संयोग संबंधों का बनाना सशक्त होने की बात है। यह कथन किसका है, यह स्टेटमेंट किसका है? स्किनर का है, थॉर्नडाइक का है, क्रो एवं क्रो का है या बंडूरा का है? तो आपके थॉर्नडाइक का कथन है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है थॉर्नडाइक ने अपने सीखने के नियमों को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा है या विभाजित किया है? यानी कि थॉर्नडाइक महोदय ने जो सीखने के नियम उन्होंने दिया है तो उन कितने रूपों में, कितने भागों में बांटा है? दो, तीन, पाँच, आठ। तो दो भागों में बांटा है। जब आप वीडियो देखेंगे पूरा डिटेल से तो आप समझ जाएंगे, इन स्क्रीन में मैं वीडियो दे दूंगा आप लोगों को, ठीक है। तो आप लोग अच्छे तरीके से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि सीखना का मुख्य नियम क्या है। जो सीखना लर्निंग होता है, जो उसका जो है मुख्य नियम क्या होता है? तत्परता होता है, अभ्यास होता है, प्रभाव होता है, उपर्युक्त सभी होता है। तो सीखने का जो मुख्य नियम होता है वह तत्परता भी होता है, अभ्यास भी होता है, प्रभाव का होता है। यानी सीखने का तत्परता का नियम भी है, अभ्यास का नियम भी है, प्रभाव का नियम भी है, यानी कि उपर्युक्त सभी आंसर हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखने वाले हैं दोस्तों, प्रभाव के नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपना फीडबैक कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोग ये 30 प्रश्नों में से आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं। अगर आप भैया 20 सही कर पा रहे हैं तो बिल्कुल सही कर पा रहे हैं, बहुत आपका सिलेक्शन 100% है। अगर नहीं कर पा रहे हैं तो पिछली वीडियो जरूर अच्छे तरीके से देखिएगा, सभी क्लासेस अटेंड कीजिए, वादा करता हूं दोस्तों आपका सिलेक्शन बिल्कुल होगा, ठीक है। दिल से पढ़ाई कीजिए और दिल से लाइक कर दीजिएगा।
अगला प्रश्न, क्वेश्चन यही देखते हैं कि प्रभाव के नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है, यानी जो प्रभाव का नियम है, अभी हमने यहाँ पे पढ़ा ना तत्परता का, प्रभाव का, अभ्यास का, ये नियम है। तो जो एक प्रभाव का नियम है इसमें इसको अन्य किस नाम से जाना जाता है? परिणाम के नियम से, संतोष व असंतोष का, या ए व बी दोनों, या कोई नहीं। देखिए प्रभाव का जो नियम है दोस्तों वह परिणाम के नियम से भी जाना जाता है, वह संतोष व असंतोष के नियम से भी जाना जाता है, यानी कि ए व बी। देखिए प्रभाव का नियम यानी परिणाम का जब नियम आता है तो वो भी प्रभाव पड़ता है, और संतोष और असंतोष का नियम होता है यानी संतोष असंतोष होता है तब भी प्रभाव पड़ता है, ठीक है, दोनों पर भी प्रभाव पड़ता है। तो आपका आ व ब दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे, यानी ए व बी आपके दोनों सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें कि अभ्यास के नियम को कितने भागों में विभक्त किया गया है। अब अच्छा प्रश्न आ गया, जो अभ्यास का नियम है उसको कितने भागों में विभक्त किया गया, यानी गहराई से, यानी कि कहते हैं ना अंदर की बात हम निकाल रहे हैं, अंदर के प्रश्नों को निकाल रहे हैं जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। तो अभ्यास के नियम को कितने भागों में विभक्त किया गया है? उपयोग व नियम में, अनुपयोग व नियम में, उपयुक्त दोनों में, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अभ्यास के नियम को कितने भागों में विभक्त किया गया है, कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो उप-, उपयोग के नियम में और अनुपयोग के नियम, यानी उपयोग और अनुपयोग के नियम में विभाजित किया गया है, ठीक है। कोई भी देखिए अभ्यास जब हम करते हैं तो क्या अभ्यास उपयोगी है कि हमारे लिए अनुपयोगी है, यानी कि दो नियम में, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, थॉर्नडाइक के सिद्धांत का सबसे महत्वपूर्ण नियम कौन सा है? बहुत अच्छा प्रश्न आ गया। अब बात आ गई ना, ये जो आपके अभ्यास का तत्परता का नियम है, प्रभाव का नियम, ये किसके हैं भैया? थॉर्नडाइक महोदय के हैं। थॉर्नडाइक महोदय के सिद्धांत का सबसे महत्वपूर्ण नियम कौन सा है? ये जो तीन नियम है, इन तीन नियमों से सबसे महत्वपूर्ण कौन सा है? ठीक है, अभ्यास है, तत्परता है, प्रभाव है, उपयोग है। तो सबसे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट नियम है जो आपका प्रभाव का नियम है, याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों, ठीक है। हर भाई बहन, हर गृहिणी, हर शिक्षक बंधु जिसका सपना है गवर्नमेंट शिक्षक बनना, टीचर बनना, अध्यापक अध्यापिका बनना, सही चैनल पर आए हैं, सही वक्त पर आए हैं, आपके लिए यहाँ पर निराश होकर नहीं जाने वाले हैं और भूल बिल्कुल नहीं जाना है। जब भी आप टीचर बन जाएं कुछ ना कुछ गिफ्ट जरूर कर दीजिएगा हमें, कुछ ना कुछ गिफ्ट कर दीजिएगा जब आप शिक्षक बन जाएं, कुछ भी एक तरह से, ठीक है, क्योंकि अगर आप शिक्षक बनते हैं तो कहीं ना कहीं एक रिलेशन बन जाता है, रिलेटिव बन जाता है, वो हम कायम रखते हैं, क्योंकि राष्ट्र हित में शिक्षा है दोस्तों, क्योंकि हमारी यही इच्छा है कि राष्ट्र हित में हो शिक्षा, हमारी यही इच्छा राष्ट्र हित में शिक्षा, ठीक है। अब हम प्रश्न पे आते हैं कि थॉर्नडाइक ने सीखने के कितने गौण नियम बताए हैं। अब अच्छा प्रश्न आ गया कि थॉर्नडाइक ने सीखने के गौण नियम भी बताए हैं। अब ये गौण नियम कितने बताए भैया? दो बताए हैं, चार बताए हैं, पांच बताए हैं, आठ बताए हैं। तो आप जब थॉर्नडाइक का जब मैंने बताया ना, वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, वो वीडियो जब देखेंगे एंड स्क्रीन पर मैं दे दूंगा, जब आप वो वीडियो देखेंगे तो पूरा डिटेल से समझ में आ जाएगा कि यहीं से प्रश्न आते हैं और कहीं से नहीं आने वाले हैं। अच्छा समझाने वाला और आप तक संदेश पहुंचाने वाला, अच्छा स्टडी करवाने वाला आपका अगर आपको मिल जाता है, उन्हीं प्रश्नों में से अच्छे तरीके से समझ जाएं। अगर कहते हैं ना, हम अगर अच्छे तरीके से समझ जाते हैं ना, तो फिर ऐसे समझ में आना चाहिए कि जो एग्जाम में क्वेश्चन आए तो हम फटाफट सॉल्व कर सकें, बस यही चाहिए और कुछ नहीं, ठीक है। तो थॉर्नडाइक ने सीखने के कितने गौण नियम बताए हैं? तो पांच गौण नियम बताए हैं, आप वीडियो देखेंगे आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, थॉर्नडाइक के सीखने के गौण नियम में शामिल नहीं है, कौन नहीं है शामिल भैया? बहु अनुक्रिया का नियम, मनोवृत्ति का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, तत्परता का नियम। कौन नहीं है शामिल भैया? तो तत्परता का जो नियम है वह आपके थॉर्नडाइक के सीखने के गौण नियम में आपका शामिल नहीं है, ठीक है। तत्परता का नियम आपका गौण नियम में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न देखेंगे, थॉर्नडाइक के सीखने के गौण नियम में शामिल नहीं है। सादृश्य अनुक्रिया का नियम, मानसिक स्थिति का नियम, सहचर्यात्मक स्थानांतरण का नियम या अनुकरण का नियम। तो कौन नहीं शामिल है आपका? अनुकरण का नियम आपका शामिल नहीं है। अगला प्रश्न देखने वाले हैं, सादृश्य अनुक्रिया के नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि जो सादृश्य अनुक्रिया का नियम है वह अन्य और किस नाम से जाना जाता है? आत्मीकरण का नियम से, परिपक्वता के नियम से, निकटता के नियम से या संबंधित परिवर्तन के नियम से। तो सादृश्य अनुक्रिया के नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आत्मीकरण के नियम से जाना जाता है, याद रखिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत अच्छा प्रश्न है और प्रश्न यह पूछा गया है आपसे कि जो साहचर्यात्मक स्थानांतरण के नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है। देखिए अन्य किस नाम से, यानी कि डुप्लीकेट नाम, पर्यायवाची नाम बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। अपडेट क्वेश्चन है, अपडेट प्रश्न है। अब इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अगर आप लोगों से जरूर बनता हो तो जरूर कमेंट करके जर, जरूर फीडबैक दें कि आप लोग कितना स्कोर कर पाते हैं। बहुत कम कमेंट्स करते हैं तो ठीक है, व्यूज तो आ रहे हैं लेकिन आप लोग कमेंट्स नहीं कर रहे हैं, भैया डरते क्यों हैं? ठीक है, शिक्षक बनने जा रहे हैं आप लोग, वहां पे पढ़ाने जा रहे हैं बालकों को, तो यहाँ पर आपको कमेंट फीडबैक देना जरूरी होता है, बिल्कुल बनता है आपका। कुछ भी कमेंट करिए लेकिन कमेंट जरूर कीजिए। तो साहचर्यात्मक स्थानांतरण के नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संबंधित परिवर्तन के नियम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, थॉर्नडाइक के सीखने के तीनों मुख्य नियमों की आलोचना की है, किसने की है भैया? थॉर्नडाइक के जो सीखने के तीन मुख्य नियम है इसकी आलोचना की है, किसने की है? गेस्टाल्टवादियों ने की है, व्यवहारवादियों ने की है, प्रयोगात्मकवादियों ने की है या मनोविश्लेषणवादियों ने की है। तो थॉर्नडाइक के सीखने के तीनों मुख्य नियमों की आलोचना किसने की है? तो आपके गेस्टाल्टवादियों ने की है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बता रहे हैं आप लोगों को कि नवीन ज्ञान प्रदान करने के लिए छात्रों को तत्पर करना, प्रोत्साहन तथा प्रोत्साहन द्वारा उन्हें अधिकाधिक सीखने के लिए प्रोत्साहित करना, प्रत्येक छात्र को सीखने पर संतोष का अनुभव कराना थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है। यानी कि जो यह कथन है, स्टेटमेंट दिया गया है, यह किस नियम, थॉर्नडाइक का नियम का है और किस नियम पर आधारित है, यह तत्परता के है, प्रभाव के है, अभ्यास के है, उपर्युक्त सभी है। तो ये प्रभाव के नियम पर है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने वाले हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि हम एक समय में केवल एक बात कभी नहीं सीखते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है। हम जो होते हैं एक ही समय में केवल एक बात कभी नहीं सीखते हैं, हम सदैव बहुत सी बातों को साथ साथ सीखते हैं। उक्त कथन का संबंध अधिगम के किस नियम से है? यानी कि हम एक वक्त में, एक समय में एक बात नहीं सीखते हैं, बहुत सारी बातों सदैव हम क्या करते हैं, ठीक है, एक बात के साथ साथ और भी बातें सीख लेते हैं। तो यह जो सीखने का, ठीक है, पूरा आपका टेटूरियम है, यह कथन है उक्त संबंध अधिगम के किस नियम से है? अभ्यास के वितरण नियम से, निकटता के नियम से, आत्मीकरण के बहु अधिगम से। देखिए वितरण यानी कि अलग अलग करना, तो भैया हम अलग अलग नहीं कर रहे हैं, करते क्या है, आप फिंगर में देखेंगे अपने हाथों में पांच उंगलियां होती हैं, पांच उंगलियों को इकट्ठा कर लेते हैं, मुट्ठी बन जाती। तो वही यहाँ पे है कि देखिए जब ये मुट्ठी बन जाती यानी हम सदैव, ठीक है, एक के साथ पांचों उंगलियां एक साथ जब मिल जाती नहीं, साथ साथ सीखते हैं, तो क्या हो जाएगा, बहु अधिगम का नियम हो जाएगा। ठीक है, जब आप एक उंगली से किसी को ढकेलेंगे तो काम नहीं करेगा, वही अगर पांचों उंगलियां इकट्ठा करके ढकेलते हैं तो क्या हो जाएगा, बहु अधिगम का नियम यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देखने वाले हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि सीखना जो है, सीखना संबंध स्थापित करना है। सीखना क्या है, एक संबंध स्थापित करना है। संबंध स्थापित करने का कार्य मनुष्य का मस्तिष्क करता है। यह कथन किसका? बहुत अच्छा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। सीखना संबंध का स्थापित करना होता है और संबंध स्थापित करने का कार्य मनुष्य का मस्तिष्क का करना होता है। यह कथन किसका है? स्किनर का है, थॉर्नडाइक का है, वाटसन का है, पावलोव का है। तो यह आपके थॉर्नडाइक का याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देखने वाले हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि मंदबुद्धि बालकों को पढ़ाने के लिए अधिगम का कौन सा सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ है? यानी अगर बालक कैसे मंदबुद्धि वाले बालक हैं, ठीक है, अगर उनको पढ़ाना हो आपको, ठीक है, आप क्योंकि शिक्षक अध्यापक होने वाले हैं भविष्य के हमारे, ठीक है, तो मंदबुद्धि बालकों का अगर आपको पढ़ाना हो तो अधिगम का कौन सा सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ होगा? संबंधवाद का सिद्धांत होगा, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत होगा, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत होगा या अनुकरण का सिद्धांत होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? संबंधवाद का सिद्धांत होगा। ठीक है, संबंध बनाकर वहां पे आप उनको पढ़ा सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं, उद्दीपन अनुक्रिया के सिद्धांत के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? इस सिद्धांत से बालकों में धैर्य तथा परिश्रम के गुणों का विकास किया जाता है। और सेकंड है कि यह बालकों में परिश्रम के प्रति आशा का संचार करता है, यह अनुकरण करने पर बल देता है, अनुभवों से लाभ उठाने की क्षमता का विकास करता है। यानी कि उद्दीपन अनुक्रिया के सिद्धांत के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है, यानी असत्य है यानी कि निगेटिव क्वेश्चन है आपका। दो ही प्रकार के प्रश्न आते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव। तो भैया कौन सा कथन यहाँ पे असत्य है? तो देखिए जो तीसरा है आपका सत्य है कि यह अनुकरण करने पर बल देता है, बिल्कुल नहीं, जो उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत वह अनुकरण करने पर बल नहीं देता है, और बाकी आपके सत्य हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, उद्दीपन अनुक्रिया के सिद्धांत के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? बहुत अच्छा प्रश्न आ गया। अब देखिए कौन सा कथन सत्य है, यानी कि तीन ऑप्शन आपके सत्य दिए होंगे और एक ऑप्शन सत्य है। आइए देखते हैं कौन सा है। इसमें बालक को लक्ष्य और तरीका दोनों मालूम होते हैं, केवल लक्ष्य मालूम होता है, तरीका नहीं होता, तरीका मालूम होता है, लक्ष्य नहीं होता, और लक्ष्य और तरीका दोनों मालूम हो, नहीं होते हैं। देखिए कौन सा कथन सत्य है। देखिए केवल लक्ष्य मालूम होता है, तरीका नहीं होता। उद्दीपन अनुक्रिया में केवल क्या होता है, हमें क्या है, लक्ष्य मालूम होता है, तरीका नहीं मालूम होता। तो second option is the right answer. Next question देखेंगे कि बालक में गामक कुशल, कुशलताओं का विकास करने में सर्वाधिक सहायक कौन सा है? यानी बालक की जो गामक कुशलताएं होती हैं, अगर उनको विकास में सर्वाधिक सहायक कौन होता है? उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत होता है, अनुकरण का सिद्धांत होता है, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत होता है, ये आपके तीनों होते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बालक में गामक कुशलताओं का विकास करने में सर्वाधिक सहायक होता है उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत होता है। दोस्तों अगला प्रश्न देखने वाले हैं कि ऐसा उत्प्रेरक जो व्यक्ति की आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कहलाता है, यानी ऐसा उत्प्रेरक बताइए जो व्यक्ति की आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कहलाता है। सकारात्मक प्राथमिक प्रेरक, नकारात्मक प्राथमिक प्रेरक, सकारात्मक द्वितीयक प्रेरक या नकारात्मक द्वितीयक प्रेरक। तो ऐसा उत्प्रेरक जो व्यक्ति की आधारभूत आवश्यकताओं को पूर्ति कहलाता है वह आपका सकारात्मक प्राथमिक प्रेरक कहलाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे कि मानसिक दृष्टि से कमजोर छात्रों के लिए कौन सा सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ है? यानी अगर बच्चा जो है मानसिक दृष्टि से कमजोर है तो उस बच्चे के लिए कौन सा सिद्धांत श्रेष्ठ होगा? देखिए मानसिक दृष्टि से कमजोर है बालक, ठीक है, तो शास्त्रीय अनुबंधन, क्षेत्रीय, क्रिया प्रसूत या समग्रवाद। तो क्या हो जाएगा? मानसिक दृष्टि से अगर बच्चा कमजोर है तो क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत उसके लिए सर्वश्रेष्ठ होगा। और यहाँ पे आपको लास्ट क्वेश्चन देखिए, तीस क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए और ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में है कि छात्रों के अवांछनीय आचरण एवं व्यवहार को छुड़ाने के लिए कौन सा सिद्धांत अधिक महत्वपूर्ण है। अगर यानी कि कोई बालक अवांछनीय आचरण हो, ठीक है, अवगुण हो, उस पर अलग व्यवहार हो, उन व्यवहारों को छुटाने के लिए कौन सा सिद्धांत अधिक महत्वपूर्ण होगा? शास्त्रीय अनुबंधन का, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का, अनुकरण का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत। देखिए आपके लिए होमवर्क है। अब अभी आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा तीस प्रश्नों में से आप लोग कितना कर पाए हैं स्कोर। और ये होमवर्क में आपका आप लोगों सभी लोगों को जितने व्यूज कर रहे हैं, जितने वीडियो देख रहे हैं, इसका कमेंट आपको बताना है। देखिए गलती हो जाए कोई जरूरत नहीं है कि हमें सही होना चाहिए। जब आप कमेंट करते हैं एक हौसला आता है, कॉन्फिडेंस आता है, ठीक है। ए बी सी डी चार ही तो ऑप्शन होते हैं, कुछ भी करिए लेकिन अपने अनुसार करिए, इससे क्या आपको अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक है। कि आपके ये होता अगर मैंने ए कर दिया होता तो ऐसा होता, बी कर दिया होता तो ऐसा होता, तो आपने समझ गए कि अगर बी क्यों नहीं किया, ठीक है। और एक बात इंपॉर्टेंट दोस्तों, मोटिवेशन चैनल भी हमारा VIJAY MORAL MOTIVATION channel, link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दे दूंगा, तो वीडियो देखिएगा, मोटिवेट होइए और बिल्कुल सिलेक्शन पाएंगे और बिल्कुल शिक्षक बनिए और अपने राष्ट्र निर्मा राष्ट्र के निर्माता में राष्ट्र सॉरी मेरा थोड़ा गला खराब है, राष्ट्र निर्माण में आप लोग सहायता प्रदान करें। देश हित में शिक्षा है, राष्ट्र हित में शिक्षा है। और एक इम्पॉर्टेंट दोस्तों, अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो सारे आपको सारे सिलेबस आपको मिल जाएगा, सारे क्वेश्चन के वीडियो मिलेंगे। प्लेलिस्ट में जाएंगे, चाहे मैथ्स की बात करूं, चाहे हिंदी की बात करूं, चाहे आपकी संस्कृत की बात करूं, चाहे आपकी बाल विकास की या पर्यावरण की, सभी क्लासेज आपको अपलोड हो चुकी हैं, आप लोग देख सकते हैं। और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके इनबॉक्स में पहुंचता जाए। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और फ्री में पीडीएफ फाइल मिलेगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उसे ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ पीडीएफ फाइल आपको फ्री में मिल जाएगा। तो धन्यवाद साथियों, सभी दोस्तों का लाइक करते जाइएगा, शेयर करते जाइएगा। जय हिंद।